Welcome to all. आज का हम आपको टॉपिक बताते हैं। आज का टॉपिक है हमारा angina pectoris. ठीक है, angina pectoris क्या होता है? एक ये क्या है, एक angina pectoris हम क्या बोलते हैं, एक ये हार्ट से डिसीज़ रिलेटेड ये प्रॉब्लम है। ठीक है, angina pectoris जिसको आज हम पढ़ेंगे। आज का हमारा कंटेंट है इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे हम angina pectoris का, उसके बाद definition, types, risk factors, causes, pathophysiology, clinical manifestations, diagnostic evaluation, complications, medical management and nursing diagnosis और हेल्थ एजुकेशन। ठीक है, तो आज का ये हमारा कंटेंट है और हम इसको आज पढ़ेंगे। तो क्या होता है angina pectoris? जैसे कि आपने डिसीज सुनी होंगी angina pectoris, जैसे कि arthesclerosis होती है, coronary arterydisease होती है। तो जो ये coronary arterydisease और अर्थ arthesclerosis होती है, इसी में जो पेन अकर होता है, जो दर्द अकर होता है, उसको हम बोलते हैं angina pectoris. मतलब कि angina pectoris कोई डिसीज़ नहीं है, ये क्या है, एक कंडीशन है। जब आपको coronary arterydisease होती है या फिर जो arthesclerosis डिसीज़ होती है, उस दौरान जो हमारे दर्द अकर होता है चेस्ट में, उसको हम बोलते हैं angina pectoris. जैसा कि आप देख रहे हैं लिखा हुआ है, angina means pain and the pectoris means chest pain. अब क्यों होता है, ठीक है, तो हम इसका इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं। It is the chest pain due to ischemic of heart muscles, generally due to obstruction और spasm in coronary artery. Angina pectoris is a condition marked by a severe pain in the chest, often also spreading to the shoulder, arms and neck to an inadequate blood supply to the heart. क्या है ये, एक चेस्ट पेन होता है ड्यू टू अकर कब होता है, ischemic of heart muscles generally due to obstruction और स्पाज्म इन coronary artery. मतलब कि इस्चेमिक मतलब कि प्रॉपर क्या है, ब्लड सप्लाई ना होना, उस कंडीशन को हम इस्चीमिया बोलते हैं। ठीक है, जब प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं होगा, क्यों, किसी भी ऑब्स्ट्रक्शन मतलब किसी चीज़ की रुकावट की वजह से, या स्पाज्म आ गया है, कोई उसमें मोड़ आ गया है, कोई ऐसी जो coronary artery है वो बैंड हो चुकी है, जिस वजह से क्या हो जा रहा है, प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं हो पा रहा है, उस कंडीशन में क्या हो रहा है, जो पेन अकर हो रहा है। और angina pectoris is a condition marked by marked by a severe pain, जिसमें क्या होता है, सीवियर पेन होता है, चेस्ट ऑफ्टन आल्सो स्प्रेडिंग, और धीरे धीरे वो पेन स्प्रेड कहाँ से, शोल्डर से उठते हुए, आर्म से उठते हुए, नेक से उठते हुए वो कहाँ तक जाता है, चेस्ट तक जाता है। क्यों जाता है, क्योंकि प्रॉपर ब्लड सप्लाई हार्ट को नहीं हो पा रही है, जिस वजह से वो दर्द अकर हो जाता है। और कभी-कभी क्या होता है, ये चेस्ट पेन इतना भयंकर होता है कि लोगों को हार्ट अटैक कंडीशन पड़ जाती है। और हार्ट अटैक में भी यही कंडीशन होती है, जिसमें क्या होता है, हाथ से दर्द उठना शुरू होता है, जिसके हाथ से दर्द उठते उठते और सीने तक दर्द जाता है, तो उसको हम कभी-कभी ये कह देते हैं कि हाँ, इसको हार्ट अटैक की कंडीशन भी हो सकती है। ठीक है, अब हम आते हैं डेफिनेशन। इसमें हमने आपको तीन डेफिनेशंस दिखाई हैं। तो तीन डेफिनेशन में सबसे पहले देखते हैं first definition, angina pectoris is the chest pain और discomfort that occur when the heart muscles does not get blood supply. Angina pectoris क्या है? एक चेस्ट पेन और डिस्कम्फर्ट है जिससे जो अकर होता है, कब होता है? जब हार्ट मसल्स को प्रॉपर इनफ जो ब्लड सप्लाई मिलनी चाहिए वो नहीं मिल पा रही है, जिस वजह से क्या कंडीशन आ रही है, angina pectoris. ये इसकी रही फर्स्ट डेफिनेशन। अब हम आते हैं सेकेंड डेफिनेशन क्या है। तो सेकेंड डेफिनेशन है angina pectoris is the chest pain resulting from myocardial ischemia inadequate blood supply to the myocardium. Myocardium एक लेयर होती है, सेकेंड मिडल लेयर होती है, मतलब सेकेंड लेयर और या फिर आप मिडल लेयर बोल सकते हैं हार्ट की, जिसको क्या है प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं मिल पा रही है, खून का संचालन वहाँ सही से हो नहीं पा रहा है। जब संचालन नहीं हो पा रहा है तो क्या है वहाँ पे दर्द अकर हो रहा है, जो ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है, जिस वजह से क्या हो रहा है angina pectoris की कंडीशन हो रही है। अब हम आते हैं तीसरी डेफिनेशन की ओर। तीसरी डेफिनेशन क्या होता है, a disease marked by a brief sudden attack of chest pain और discomfort caused by the deficient oxygen of the heart muscles, usually due to impaired of blood flow to the heart. जैसे क्या है, ये डिसीज़ कंडीशन होती है एक जिसमें ब्रीफ सडन अटैक सा होता है, सडन अटैक आता है, चेस्ट पेन में दर्द सा होता है, सडन अटैक डिस्कम्फर्ट, इंसान को डिस्कम्फर्ट फील होता है, बेचैनी सी फील होती है, caused by caused by deficit oxygen of the heart muscles. और क्या हो जाता है, जिससे क्या होता है डेफिशिट, जितनी की भर मतलब कि उसको ज़रूरत होती है हार्ट को ऑक्सीजन की, उतनी नहीं मिल पाती है। क्यों नहीं मिल पाती? क्योंकि जब प्रॉपर ब्लड फ्लो नहीं हो पाता है हार्ट में तो उसके ही तो उससे क्या होता है, उसी के दौरान क्या है जो ऑक्सीजन है वो भी नहीं मिल पा रही, क्योंकि ऑक्सीजन किस में होती है, ब्लड में। जब प्रॉपर ब्लड नहीं पहुंच रहा है तो ऑक्सीजन की डिमांड तो वैसे भी कम हो जाएगी, तो जितनी मिलनी चाहिए उतनी ना मिल के कम मिलती है, तो उस कंडीशन को भी हम angina pectoris की कंडीशन कहते हैं। अब आते हैं हम types of angina pectoris. Basically इसके दो टाइप्स होते हैं, एक और टाइप होता है जो कि मैंने आपको इसमें यहाँ बताया नहीं है, तो आज अभी हम आपको दो टाइप पहले बताते हैं, फिर वो थर्ड टाइप मैं आपको ओरली ऐसे बता दूंगी, इसमें रिटन फॉर्म में आपको नहीं मिलेगा। तो सबसे पहला होता है स्टेबल एंजाइना और सेकंड होता है अनस्टेबल एंजाइना। स्टेबल और अनस्टेबल एंजाइना पढ़ते हैं कि क्या होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम आते हैं stable angina. Stable angina is the chest pain और discomfort that must often occur when often occur with activity और emotional stress. Angina is due to poor blood flow through the blood vessels in the heart.
ये एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें पेशेंट होता है या फिर जो भी इंसान है उसको क्या होता है, चेस्ट पेन होता है, दर्द होता है और डिस्कम्फर्ट होता है। जब जब कोई वो एक्टिविटी कर रहा होता है उस टाइम पे उसके अचानक से दर्द शुरू हो गया है, ठीक है, उसके शोल्डर से आर्म से होते हुए उसके चेस्ट में पेन, चेस्ट में दर्द शुरू हो गया, या फिर वो कोई उसका इमोशनली स्ट्रेस इतना ले रहा है जिससे क्या होता है उसका ब्लड प्रेशर हाई वगैरह हो रहा है, तो वो जो पे, पेन अकर हो जाता है उसको हम बोलते हैं angina pectoris due to poor poor blood flow, जिससे क्या है उसका जो ब्लड फ्लो है वो पुअर हो चुका है, प्रॉपर ब्लड फ्लो नहीं हो पा रहा है, वेसल से जो हार्ट तक ब्लड जाना चाहिए वो प्रॉपर नहीं हो पा रहा है, जिस वजह से क्या हो रहा है उसको चेस्ट पेन हो रहा है और डिस्कम्फर्ट हो रहा है। ये इसका रहा स्टेबल एंजाइना। मतलब बेसिकली आप एक नॉर्मल तरीके में सोचिए, अगर कोई पर्सन फिजिकल एक्टिविटी कर रहा हो या फिर उसका इमोशनल स्ट्रेस हो, तब उसको जो पेन अकर होता है, जो दर्द अकर होता है, उसको हम बोलते हैं स्टेबल एंजाइना। जैसे कि आप देख रहे हैं नॉर्मल कोरोनरी आर्टरी आप देखो तो इसमें क्या है, प्रॉपर ब्लड फ्लो होते हुए दिखाई दे रहा है, ठीक है, कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है, कोई भी स्पाज्म नहीं। पर जैसे कि आप स्टेबल एंजाइना का देखेंगे तो arthesclerosis, arthesclerosis क्या होता है, arthesclerosis होता है फैट, डिपोजिशन ऑफ फैट, जो भी टिश्यूज होते हैं फैट होते हैं उनका क्या हो जाता है, डिपोजिशन हो जाता है, जिससे क्या हो जाता है जो रास्ता होता है जिससे ब्लड फ्लो करते हुए जाता है वो प्रॉपर ब्लड फ्लो नहीं हो पाता है, जिससे कि धीरे धीरे जाके ब्लड फ्लो मतलब कि जो ब्लड फ्लो है उसका जाना कम हो जाता है, प्रॉपर सप्लाई नहीं मिल पाती है हार्ट को, जिस वजह से क्या होता है ये पेन अकर हो जाता है, ठीक है। अब हम आते हैं अनस्टेबल एंजाइना। अनस्टेबल एंजाइना में क्या होता है कि unstable angina is a condition in which, in which your heart does not get enough blood flow and oxygen. It may occurring suddenly and do not go away while resting. The discomfort discomfort more severe and longer than in typical angina. ये भी एक कंडीशन होती है जिसमें क्या होता है does not get enough blood flow नहीं हो पाता है, हार्ट को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती है। कब नहीं, जब आप वाइल आप कोई भी पर्सन होगा वो रेस्टिंग पोजीशन में होगा तब भी उसके अगर पेन स्टार्ट हो जाता है, अचानक से दर्द शुरू हो जाता है, अचानक से उसको डिस्कम्फर्ट हो रहा होता है, चेस्ट पेन हो रहा होता है, उस कंडीशन को हम बोलते हैं अनस्टेबल एंजाइना। मतलब कि अपने जब स्टेबल में पढ़ा था तो वो कुछ काम कर रहा था, कुछ एक्टिविटी कर रहा था, कुछ इमोशनल स्ट्रेस था, इस वजह से उसको अकर हो गया था क्योंकि वो ज़्यादा टेंशन ले रहा था। पर इसमें क्या है वो एकदम फ्री ऑफ माइंड है, सो रहा है रेस्टिंग पोजीशन में, तब भी उसके क्या है अचानक से चेस्ट पेन शुरू हो जाता है, उसको हम बोलते हैं अनस्टेबल एंजाइना। अनस्टेबल एंजाइना में एक कंडीशन और होती है arthesclerosis के साथ विद ब्लड क्लॉट्स भी हो जाते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं नॉर्मल में तो proper blood flow blood supply हो रही है हार्ट को इस कोरोनरी आर्टरी के थ्रू, पर क्या है अनस्टेबल में क्या दिख रहा है आपको, arthesclerosis तो दिख रहा है, डिपोजिशन ऑफ फैट दिख रहा है और साथ में क्या है ब्लड क्लॉट्स भी हो गए हैं, जिससे क्या है जो पाथवे है वो नैरो हो गया और प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं कर पा रहा है हार्ट को, ठीक है। और जो मैंने आपको थर्ड बताया था वो होता है वेरिएंट एंजाइना, ठीक, variant, variant angina pectoris. Variant angina pectoris क्या होता है, ये मोर सीवियर होता है, ये हार्ट अटैक को भी कॉज कर देता है, ठीक है। जिसमें क्या होता है वेरिएंट एंजाइना में, जैसे आपको इसमें दिख रहा है arthesclerosis डिपॉजिट हो गया है, इसमें ब्लड डिपॉजिट हो गया है, स्टेबल वाले में सिर्फ arthesclerosis है। उसमें क्या होता है कि जो, अ, कोरोनरी आर्टरी है वो बैंड हो जाती है, वो स्पाज्म हो जाती है, उसमें बीच में मुड़ाव आ जाता है, जिससे क्या होता है, आप, आप ही सोचिए कि सीधा आप किसी भी पाइपलाइन से पानी जा रहा हो, अगर वो कहीं पे बैंड हो जाती है, कोई आप ये देख लीजिए, अगर आप पानी डालते हैं पौधों में तो जो पाइप होता है अगर सीधा होता है तो प्रॉपर सही पानी जाता है, अगर कहीं पे गांठ बन गई है या कहीं मुड़ गया है, मतलब कि पाइप, तो क्या है प्रॉपर ब्लड फ्लो नहीं हो पाता, जिस वजह से क्या है कंडीशन में वैसे ही उसमें भी क्या हो जाता है मुड़ाव आ जाता है या फिर उसमें कोई बैंड हो जाता है जिससे प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं हो पाती है, उसको हम बोलते हैं वेरिएंट angina pectoris. और ये सबसे ज़्यादा सीवियर होता है, इन दोनों से भी ज़्यादा वो सीवियर होता है। अब हम उसके इसके बाद आते हैं रिस्क फैक्टर्स। रिस्क फैक्टर्स क्या होता है कि हमें किस किस वजह से क्या हो जाता है ये कंडीशन अगर हो सकती है, angina pectoris हमको हो सकता है। तो एक मॉडिफिएबल रिस्क फैक्टर्स होते हैं, एक नॉन मॉडिफिएबल होते हैं। मॉडिफिएबल में क्या होते हैं, जो इंसान खुद से मॉडिफाई करता है, अपनी लाइफ स्टाइल अच्छी नहीं रखता, अपना खान पान अच्छा नहीं लगता, अपना फिजिकल एक्टिविटी इतनी अच्छी नहीं रखता है, जिस वजह से क्या हो जाता है वो खुद बीमारियों का अपने आप से घर बना लेता है। तो tobacco use, high blood cholesterol, lack of exercise, obesity, stress, ठीक है। कोई टोबैको खाने से भी हो जाता है, हाई ब्लड कोलेस्ट्रॉल अगर फैट ज़्यादा आप ले रहे हैं उस वजह से भी हो जाता है, लैक ऑफ एक्सरसाइज आप खाते जा रहे हैं, आप फैटी चीज़ें खा रहे हैं, आराम से एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो आपका फैट डिपॉजिट ही होगा, और फैट डिपॉजिट होगा तो वो क्या है, जब डिपॉजिट फैट होगा तो प्रॉपर ब्लड ब्लड फ्लो नहीं कर पाएगा हार्ट को, ठीक है। ओबेसिटी, मोटापा जैसा कि मैंने बता ही दिया है। स्ट्रेस, अगर आप स्ट्रेस लोगे तो हाई ब्लड प्रेशर होगा, हाई ब्लड प्रेशर होगा तो वो क्या है, वो क्या कोरोनरी आर्टरी पे प्रेशर डालेगा, और जब कोरोनरी आर्टरी पे प्रेशर पड़ेगा तो क्या है, प्रॉपर ब्लड फ्लो नहीं हो पाएगा। अब हम आते हैं नॉन मॉडिफिएबल। नॉन मॉडिफिएबल में जैसे कि उसने खुद से मॉडिफाई नहीं किया, वो किसी कंडीशन वर्स या फिर किसी डिसीज़ के कारण उसको क्या हो गया है, वो डिसीज़ अकर हो गई है। अब आते हैं, देखते हैं किस किस कारण होती है। Family history of heart disease, कुछ कोई भी किसी की फैमिली में उसको हार्ट डिसीज़ है उस वजह से उसको हो सकता है। ओल्डर एज, ओल्डर एज में क्या है, इंसान इतना फिजिकल एक्टिव नहीं होता है, जिस वजह से भी उसको ये कंडीशन हो सकती है। डायबिटिक, अगर वो डायबिटिक है, हाई ब्लड शुगर लेवल है, इस वजह से भी क्या होगा, उसका प्रॉपर ब्लड प्रेशर नहीं बैलेंस नहीं होगा, जिस वजह से क्या हो सकता है उसको angina pectoris की कंडीशन हो सकती है और high blood pressure. High blood pressure कब होगा? जब आप स्ट्रेस लेंगे स्ट्रेस लेंगे तो हाई ब्लड प्रेशर होगा, ब्लड प्रेशर इंक्रीज होगा तो वो क्या है कोरोनरी आर्टरी पे इफेक्ट डालेगा और जिससे क्या होगा प्रॉपर हमारा ब्लड सप्लाई नहीं हो पाएगा। अब हम आते हैं कॉजेज़। क्या कॉज होते हैं? Age 45 year of men's में सबसे ज़्यादा ये पाया जाता है और 55 ईयर की वुमेंस में ये डिसीज़ सबसे ज़्यादा पाई जाती है, मतलब ये कंडीशन ज़्यादा पाई जाती है। और disease coronary artery disease, arthesclerosis, ये सारी डिसीज़ ज़्यादा पाई जाती हैं। ठीक है, अब आते हैं स्मोकिंग। स्मोकिंग की वजह से भी हो सकता है, फैमिली हिस्ट्री, फैमिली में किसी को इस वजह से हो सकता है, हाइपरटेंशन की वजह से भी हो सकता है, ओबेसिटी, मोटापे के प्रोलॉन्ग साइकोसोशल स्ट्रेस, कोई आपको साइकोसोशल स्ट्रेस है जिससे कि ये कंडीशन भी अगर हो सकती है। ठीक है, एक्सेसिव फूड इनटेक, आप बहुत ज़्यादा फूड इनटेक करते हैं, हैवी डाइट लेते हैं, उस वजह से भी हो सकता है। सम अदर हार्ट डिसीज़, अगर कोई और आपको हार्ट डिसीज़ है उस वजह से भी ये कंडीशन अगर हो सकती है। हाइपोक्सीमिया की कंडीशन हो सकती है, हाइपर थायरॉयडिज्म, थायरॉयड मतलब अगर थायराइड बढ़ा हुआ है उस कंडीशन में भी हो सकता है। अब हम आते हैं पैथोफिजियोलॉजी। ठीक है, तो पैथोफिजियोलॉजी में क्या है, due to any cause increase O two demand in body. अगर कोई भी कॉज होता है जिससे क्या है हमारी हमारी बॉडी में क्या होता है, ओ, जो डिमांड होती है ऑक्सीजन की उस ज़्यादा चाहिए होती है, इंक्रीज हार्ट क्यों चाहिए होती है, जब वर्क लोड हार्ट पे ज़्यादा पड़ेगा तो उसको ऑक्सीजन की डिमांड भी उतनी होगी। अगर आप ज़्यादा काम करेंगे तो आपको एनर्जी भी तो ज़्यादा चाहिए होती है, वैसे ही इसका है। अगर हार्ट पे वर्क ज़्यादा पड़ रहा है, आप मतलब कि अब आपके ही मतलब कि शरीर में अगर आपका फिज़िकल एक्टिविटी मोर है तो आपको मोर एनर्जी भी चाहिए होगा, मोर ऑक्सीजन भी चाहिए होगा और मोर ब्लड सप्लाई भी चाहिए होगा, तो वो क्या है उसको इंक्रीज़ होता है। फिर heart need more blood supply, जैसा कि आप देखा, जैसा हमने बोला है वही लिख के आ गया है कि heart need more blood supply, उसको ब्लड सप्लाई की ज़रूरत है। The coronary artery dilate and supply more blood to heart. और फिर क्या होता है, जो कोरोनरी आर्टरी होती है वो डायलेट होती है और प्रॉपर ब्लड सप्लाई देती है हार्ट को। But due to any factor blood supply defect, अगर किसी भी कारणवश ये ब्लड सप्लाई डिफेक्ट हो जाती है, जैसे कि जितना हमको अमाउंट में चाहिए होता है ब्लड उतना हार्ट तक नहीं पहुंचता है, the heart need more blood demand. और फिर जब क्या होती है तो हार्ट को डिमांड मतलब डिमांड करने लगता है कि ज़्यादा ब्लड हमारे पास आना चाहिए, पर decrease O two level in heart पर क्या हो जाता है, किसी कारणवश किसी कारणवश क्या कि मतलब कि जो ओ टू की डिमांड है वो कम हो रही है। क्यों कम हो रही है? क्योंकि वहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन आ चुका है या फिर प्रॉपर क्या है, वहाँ पे ब्लड सप्लाई नहीं पहुँच पा रही हो जितना उसको चाहिए नहीं मिल पा रहा है, तो वो कंडीशन क्या हो जाती है, डेवलप इस्चीमिया, इस्चीमिया की कंडीशन वहाँ पे अकर हो जाती है। स्टार्ट angina pectoris और angina pectoris की कंडीशन वहाँ पे बन जाती है और चेस्ट पेन शुरू हो जाता है। अब आते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस को हम साइन और सिम्टम्स के नाम से भी जानते हैं, जिसमें आता है nausea, vomiting, chest pain, dizziness, fatigue, sweating, heartburn, rapid breathing, shortness of breath, anxiety, chest पे pressure, fast heart rate. ठीक है, ये नॉर्मल से साइन और सिम्टम्स हैं। मेरे को लगता नहीं कि इनको ब्रीफली आपको समझाने की ज़रूरत है, क्योंकि आपने पढ़ा ही होगा आगे फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में। ठीक है, उसके बाद और भी डिसीज़ में ये सारे ज़्यादातर आ ही जाते हैं साइन और सिम्टम्स। उसके बाद हम आते हैं डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन पे। ठीक है, तो डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन में क्या करेंगे हम, सबसे पहले फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे, पेशेंट का हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे, ईसीजी कराएंगे उसका, सीटी स्कैन कराएंगे, एमआरआई कराएंगे और कोरोनरी एंजियोग्राफी कराएंगे। अब हम आते हैं उसके बाद कॉम्प्लिकेशंस, क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस आ जाते हैं कभी कभी इस डिसीज़ के। हार्ट अटैक की कंडीशन हो जाती है, सडन क्या होता है, इतना सीवियर पेन होता है कि जो पर्सन है उसकी डेथ भी हो जाती है। एरिथीमिया, एबनॉर्मल हार्ट रिदम, और कभी कभार क्या हो जाता है कि एबनॉर्मल हार्ट रिदम भी हो जाती है। अब आते हैं मेडिकल मैनेजमेंट। मेडिकल मैनेजमेंट में हम क्या करते हैं, फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट में क्या देंगे, वासो डायलेटर्स देंगे। वासो डायलेटर्स क्या होते हैं, जो जो ब्लड वेसल्स होती है उसको डायलेट करते हैं और प्रॉपर ब्लड सप्लाई करते हैं हार्ट को। बीटा ब्लॉकर्स क्या होते हैं, जो भी ब्लॉकेज होता है, बीच में ऑब्स्ट्रक्शन आ रहा होता है, ब्लड क्लॉट्स होता है, उसको डिक्रीज करता है और प्रॉपर ब्लड सप्लाई करता है हार्ट को। अब आते हैं calcium channel blocker. Calcium channel blocker क्या होते हैं, इम्प्रूव कोरोनरी ब्लड फ्लो, जो कोरोनरी जो ब्लड फ्लो होता है उसको इम्प्रूव करता है और प्रॉपर ब्लड और ऑक्सीजन सप्लाई करता है हार्ट को। अब आते हैं एनाल्जेसिक। एनाल्जेसिक अगर दर्द के लिए हम देते हैं टू रिड्यूस पेन, तो हम क्या है एनाल्जेसिक उसको पेन के लिए यहाँ पे दे रहे हैं। अब आते हैं हम सर्जरी, जब सीवियर हो जाता है तो हम सर्जरी भी करते हैं angina pectoris के लिए, coronary artery disease के लिए, तो वो है एंजियोप्लास्टी करते हैं, कोरोनरी आर्टरी बाईपास सर्जरी होती है। ठीक है, एंजियोप्लास्टी क्या होती है, एक बलून टाइप का इंसर्ट करते हैं जिससे क्या होता है जो प्रॉपर ब्लड सप्लाई करता है हार्ट को। कोरोनरी आर्टरी बाईपास सर्जरी होता है, एक बाईपास सर्जरी करी जाती है जिससे क्या है अलग पाथ पे बनाया जाता है, जिस जिस आर्टरी से मतलब कि आर्टरी को लेके जो सबसे बड़ी वेन होती है हमारी बॉडी को, उसको कट करके वहाँ पे बाईपास सर्जरी के थ्रू हम प्रॉपर ब्लड फ्लो करवाते हैं हार्ट तक बॉडी में, ठीक है, जो भी ब्लड फ्लो होता है वो हार्ट तक पहुंचाते हैं, हम प्रॉपर ब्लड सप्लाई करवाते हैं। अब आते हैं नर्सिंग मैनेजमेंट। नर्सिंग मैनेजमेंट में क्या करेंगे, take history of anginal pain, जो भी उसके एंजाइनल पेन है उसका हम हिस्ट्री लेंगे, ठीक है, उसको उस हिसाब से हम उसको पेन किलर प्रिस्क्राइब करेंगे। Take medical history of patient और उसकी मेडिकल हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे। असेस एंजाइटी लेवल ऑफ उसका जो एंजाइटी लेवल है वो देंगे और उसको मतलब देखेंगे उसका और उसको उस हिसाब से हम साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी करेंगे, ठीक है। असेस नॉलेज अबाउट फैमिली और उसकी जो फैमिली है उनकी नॉलेज को असेस करेंगे कि देखें उनको इस बारे में कितनी जानकारी है, क्या इतना वो डिसीज़ के बारे में जानते हैं जो ये है कंडीशन पेशेंट के साथ हो रही है, अगर नहीं हो नहीं पता है तो हम उनको बताएंगे। असेस ड्रग इफेक्ट और कोई भी देखेंगे कोई उसका पुरानी कोई दवाई तो नहीं चल रही है जिस वजह से ये कंडीशन उसको अकर हो रही हो, ये भी हम असेस करेंगे। उसके बाद हम आते हैं नर्सिंग डायग्नोसिस। नर्सिंग डायग्नोसिस में chronic pain related to lack of blood supply as evidence by the pain scale. Pain scale से क्या करेंगे, जो उसका क्रॉनिक पेन है जो कि जिस वजह से क्यों हो रहा है, क्योंकि लैक ऑफ ब्लड सप्लाई नहीं मिल रही है, तो उस वजह से हम उसका पेन स्केल से हम मेज़र करेंगे उसका pain. Disturb sleeping pattern related to pain as evidence to pain as evidence by drowsy eyes, जो उसकी सुस्त सी आंखें उसको देख के क्या है, जो उसका डिस्टर्ब्ड है स्लीपिंग पैटर्न, क्यों डिस्टर्ब है, क्योंकि उसको पेन अगर हो रहा है, पेन में इंसान कोई नहीं सो पाता है, जिस वजह से क्या है उसका स्लीपिंग पैटर्न हम देखेंगे और उसको प्रॉपर रेस्ट करने के लिए बोलेंगे। Anxiety related to fear of death, यहाँ पे डियर लिख गया है, आप लोग देख लीजिएगा। उसका जो एंजाइटी मतलब है अपनी डिसीज़ को लेके, उसको भी हम क्या है यहाँ पे उसे असेस करेंगे, उसका कम करेंगे। डेफिशिएंट नॉलेज और जो भी प्रॉपर उसको नॉलेज प्रोवाइड करेंगे उसके घर वालों को, और जो भी वो क्वेश्चंस पूछेंगे हमें उनके क्या है एक प्योरली और ट्रूली आंसर उनके क्वेश्चंस का करना है। अब हम आते हैं हेल्थ एजुकेशन पे। हम उनको कुछ हेल्थ एजुकेशन हेल्थ टॉक भी दे सकते हैं, तो उनसे कहेंगे कि अवॉइड स्मोकिंग एंड अल्कोहल आप ना करें। Advice to low fat and low cholesterol diet, उनको क्या कहेंगे कि आपको लो फैट डाइट लेनी है, लो कोलेस्ट्रॉल डाइट लेनी है, इंक्रीज एक्स्ट्रा प्रेशर, क्योंकि वो क्या करती हैं एक्स्ट्रा प्रेशर हार्ट पे डालती हैं, हार्ट को वर्क ज़्यादा करना पड़ता है, ठीक है। Advice to take light and fibre diet, हल्का फुल्का खाना खाना चाहिए। Advice advice avoid intake of heavy meal, और हैवी मील उनको छोड़ना चाहिए। Avoid caffeine intake, advice to take low sodium diet, कम नमक वाली चीज़ें खानी चाहिए। अवॉइड एक्सेसिव एक्सरसाइज, और ज़्यादा ज़्यादा उन्हें एक्सरसाइज नहीं करना चाहिए, मतलब लेस एक्सरसाइज में ही उनको करना चाहिए, क्योंकि अगर ज़्यादा हैवी एक्सरसाइज करेंगे तो क्या है हार्ट पे उतना ही प्रेशर पड़ेगा, फिर वो उतना ही डिमांड ब्लड की करेगा, ऑक्सीजन की करेगा, जो कि प्रॉपर हो नहीं पाएगी, फिर वो क्या होगा एंजाइना की कंडीशन क्रिएट हो जाएगी। आज का टॉपिक हमारा यहीं ख़त्म होता है। Thank you so much.
आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए। और आप इसको नोट्स भी बना सकते हैं, आप इसको प्रेजेंटेशन के मतलब आप प्रेजेंट भी कर सकते हैं। अगर आपको कभी टीचिंग करना है तो आप इस पीडीएफ के थ्रू आप प्रेजेंट भी कर सकते हो। और इस पीडीएफ का मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं और आप प्रेजेंट भी कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video.